हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। इस वीडियो में मैं अपने व्यूअर्स को कुछ मैसेज देना चाहता हूं। अगर व्यूअर्स चाहते हैं कि वो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस को देखें तो वो यहां पे इस नाम को वेब ब्राउजर में क्लिक करके इस चैनल तक पहुंच सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपने वीडियोस को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की है। मैंने एक ब्लॉग बनाया है Jagvinder Singh dot blogspot dot com के नाम से। लिंक को आप क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे पहुंच सकते हैं और यहाँ पे हमारे वीडियोज हैं, तो यहाँ से आप मैंने ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की है। कुछ सर्वर वीडियोज हैं, कुछ हमारी सिस्को वीडियोज हैं। आप किसी भी लिंक पे क्लिक करके उस पर्टिकुलर वीडियो को चेक कर सकते हैं। देखिए ये वीडियो है, आप यहाँ से भी इसको रन कर सकते हैं। अगर आप दोबारा से सिस्को वीडियोस देखना चाहते हैं या इस साइट पे मौजूद और वीडियोस को क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो को देख सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करके अगर आप चाहते हैं कि ये जो इन्फॉर्मेशन है जो मैं अपलोड करता हूँ न्यू वीडियोस को वो आपके मेल बॉक्स में आ जाए तो आप इसको यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके, या फिर जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो यहाँ पे भी देखिए एक ऑप्शन आती है सब्सक्राइब की, तो आप यहाँ से सब्सक्राइब करके अपने मेल बॉक्स में ये सभी वीडियोस को ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप यहाँ से लाइक बटन प्रेस कर सकते हैं। अगर आप मेरे फेसबुक पेज के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आप इसको क्लिक करेंगे तो मेरा फेसबुक पेज ओपन हो जाएगा। चलिए शॉर्ट मैसेज के बाद हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम अपने क्लाइंट कंप्यूटर से अपने wireless network के साथ कैसे कनेक्ट हो सकते हैं। जैसे कि लास्ट वीडियो में आपको याद होगा कि हमने एक wireless network सेटअप किया था और जिसका S S I D king underscore J S T था और उसमें हमने एक वेब की लगाई थी। तो देखिए जैसे ही मैं यहाँ लैन कार्ड को क्लिक करता हूँ तो मेरे पास जितने भी अवेलेबल मेरे यहाँ पे एस एस I Ds या वायरलेस नेटवर्क्स हैं वो आपको सभी दिखा रहा है। और ये सब जैसे जिनमें से मेरा एक किंग अंडरस्कोर जी एस टी भी आ रहा है और इसके अलावा जो भी यहाँ पे हमारे आसपास इन्वायरमेंट में वायरलेस नेटवर्क्स एग्जिस्ट कर रहे हैं वो सब आपको दिखा रहा है। और कुछ ना कुछ देखिए, अगर मैं किसी पे भी अगर हाईलाइट करता हूँ और लिंक के ऊपर अपना माउस कर रखता हूँ तो देखिए यहाँ पे वो बता रहा है कि इसकी स्ट्रेंथ कैसी है। जैसे कि सिग्नल स्ट्रेंथ एक्सीलेंट आपको बता रहा है और सिक्योरिटी टाइप में डब्ल्यू ई पी दिखा रहा है और कौन से स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहा है eight zero two dot eleven N और S S I D name आपको किंग अंडरस्कोर जे एस टी। इसी तरीके से अगर किसी और पे आप ऊपर अपना माउस रखेंगे तो आपको बता रहा है कि क्या स्ट्रेंथ है, पुअर स्ट्रेंथ है और डब्ल्यू ई पी की, और जैसी भी स्ट्रेंथ होगी जो भी जो इस network में है वो आपको यहाँ पे दिखा रहा है। और देखिए जैसे कि यहाँ पे इन्होंने एक्सीलेंट सिक्योरिटी रखी हुई है डब्ल्यू पी ए टू प्री शेयर्ड कीज इसने ली हुई है। तो अगर मेरा network यहाँ आ रहा है और मैं उससे कनेक्ट होना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से ही उसको क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ रहा है कि कनेक्ट टू this network, और यहाँ पे एक और ऑप्शन है जो कि सिलेक्टेड है कनेक्ट ऑटोमेटिकली। अगर आप चाहते हैं कि मैं फर्स्ट टाइम ये की एंटर करूँ जो मेरे को मालूम है, और उसके बाद जब भी ये क्लाइंट कंप्यूटर और वो मेरा एक्सेस पॉइंट ने, network में आए तो ये आपस में कनेक्ट हो जाएं ऑटोमेटिकली और हर बार मुझे की एंटर ना करनी पड़े, तो मैं इसे सिलेक्टेड रहने दूंगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं और हर बार मैनुअली की प्रेस करना चाहते हैं, एंटर करना चाहते हैं, तो आप इसको डीसिलेक्ट कर सकते हैं। इतना होने के बाद मैं कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट होने की वो कोशिश कर रहा है और इसके बाद वो मुझसे सिक्योरिटी की पूछ रहा है। तो हमारी सिक्योरिटी की जो यहाँ पे डिस्प्ले होगी वो प्लेन टेक्स्ट में होगी। अगर आप इसको हाइड करना चाहते हैं करेक्टर्स को, यहाँ से हाइड कर सकते हैं। और उसके बाद जो हमारी की थी हम उसको एंटर करते हैं जो हमने किंग से जनरेट की थी। तो जो भी हमारी की होगी हम उसको एंटर करेंगे। जैसे कि हमारे केस में लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि हमने यही की जनरेट की थी, और इसको ओके प्रेस करते हैं। तो अगर हमने की सही एंटर की होगी तो मेरी वायरलेस network से कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश हो जाएगी। तो देखिए ज़रा मैं चेक करता हूँ। तो देखिए आपको बता रहा है किंग अंडरस्कोर जे एस टी से आप कनेक्टेड हैं। इसी तरीके से अगर हम किसी और एक्सेस पॉइंट से भी कनेक्ट होना चाहते हैं तो अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ की मुझसे की पूछेगा, लेकिन यहाँ की की मुझे मालूम नहीं है और इसलिए मैं इससे कनेक्ट नहीं हो सकता हूँ। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम अपने क्लाइंट कंप्यूटर से अपने वायरलेस network के साथ कनेक्ट हो सकते हैं, उसके एसएसआईडी को ढूंढ के और उसमें वेब की को एंटर करके। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.